आज मैं आप लोग के साथ ओनलाइन क्विज कॉंटेस्ट की इंफोर्मेशन सेयर करूंगी जिसमें आप लोग घर बैटे फ्रीली पार्टिसिपेट कर सकते हैं और 1000 तक कैस प्राइज जीत सकते हैं हाई एब्रीवन विलकम बैक टू माई गीतागडेमी चैनल तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम वीडियो स्टार्ट करते हैं माई गोवर्मेंट मनिपूर डिपार्टमेंट ओफ इन्फोर्मेशन टेकनलोजी के साथ मिलके ओनलाइन स्पोर्ट स्कुईज और वो भी आपके स्पोर्टिंग नॉलेज को चेक करने के लिए पहले बात करते हैं इस कॉंपिटिशन के रिवर्स के बारे में तो दोसो इस कॉंपिटिशन में पार्टिसिपेट करने बाले हर एक पार्टिसिपेट्स को पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट मिलेंगे और इस कॉंपिटिशन से टॉफ फाइब वीनर्स को वान थाउसन करके कैस प्राइस मिलेंगे अब मैं डिसकस करूँगी इस competition से related important terms and conditions के बारे में quiz contest में आप लोग को 1 minute यानिके 60 seconds time मिल जाएंगे जिसके अंदर आप लोग maximum 5 questions का सही answer दे सकते हैं या आप लोग को देना होगा 5 questions का सही answer contest में कुछ भी negative marking नहीं है इसका मतलब हर एक participant सारे question का answer दे सकते है या attempt कर सकते हैं जो भी participant सबसे कम time में सबसे ज्यादा question का सही answer देंगे और quiz competitions complete करेंगे उसके basis पे top 5 winners को select किया जाएगा अब डिसकस करते हैं इस competitions के eligibility के बारे में तो दोस्तो इस quiz competitions में इंडिया के रहने वाले कोई भी age के participants participate कर सकते हैं कुछ भी lower या above age limit नहीं mention किया है इस organization ने मगर जो भी employees या वही employees के family members इस organization के साथ directly या indirectly connected है वो सारे participants या employees या family members इस competitions में participate नहीं कर सकते हैं एक individual participants सिर्थ एक बारी इस quiz competitions में participate कर सकते हैं multiple entries from the same entrance will not be considered and will be discarded quiz competitions complete करने के बाद participants अपना score भी चेक कर सकते हैं quiz competitions में organizers के decision सी final होंगे और एक बार आप लोग अपना detail submit करने के बाद या participate करने के बाद अपना entry withdraw नहीं कर सकते हैं इस competitions में यह quiz competitions already start हो गया है 10th June 2021 से और participate करने के लिए last date है 10th July 2021 रात के 12 बजने से पहले अब मैं आप लोग के साथ discuss करूंगी जो भी participants इस quiz competitions में participate करना चाते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं sports quiz by my government money poor इस quiz contest का link manager description box में mention कर दूंगी सबसे पहले आप लोग उस link को जाकर क्लिक केजिए क्लिक करने के बाद देखिएगा इस तरीके का एक window open हो जाएंगे जहाँ पर right side में नीचे login to play quiz इस बटन पर जाकर आप लोग को क्लिक करना होगा देखिए इस तरीके का एक window open हो जाएंगे जो भी participants का my government website पे पहले से account नहीं है वो लोग register now बटन पर जाकर क्लिक करके अपना basic details देखे पहले अपना account create कीजिए my government website पे उसके बाद login करके same procedure आप लोग apply कर सकते हैं इस quiz contest पे participant करने के लिए मेरा इस my government website पे पहले से account है तो मैं अपना facebook account के थूँ यहाँ पर login करके आप लोग को दिखाती हूँ देखिए इस तरीके का एक window open हो जाएंगे जहाँ पर right side में आप लोग को start quiz बोलकर एक options मिल जाएंगे वहाँ पर जाकर आप लोग को click करना है click करने के बाद आप लोगों को यहाँ पर five questions मिल जाएंगे और देखिए यहाँ पर आपका one minute already start हो गया है मैं यहाँ पर एक बर roughly question का answer select करके आप लोगों को दिखाती हूँ को कैसे आप लोग participate कर सकती है five questions attempt करने के बाद आप लोग previous question का answer अगर change करना चाते हैं तो वो भी कर सकते हैं इस तरीके से और five question का answer देने के बाद finally submit button पे आप लोग या finish quiz इस button पे click करने से आपका submission successfully submit हो जाएंगे next आप लोगों को बताऊंगे कि आप तुरंती आप लोग अपना कैसे score चेक कर सकते हैं और certificate download कर सकते हैं देखिए click here बोल कर आप लोग को यहाँ पर एक options मिल जाएंगे जहाँ पर जाकर आप लोग क्लिक कर दीजिए और इसके बाद आप लोग यहाँ पर sports quiz my government money pool के right side में download certificate बटन पर जाकर click करने से आपका certificate भी यहाँ पर download भी हो जाएंगे देखिए आपका certificate से यहाँ पर completely तयार हो गया जो कि my government money pool और my government की तरफ से organized किया गया है June month quiz contest की आज की question है Which day is observed as world day against child labor? Option A 10th June Option B 13th June Option C 14th June And Option D 12th June इन में से जो भी आपको सही answer लगे जल से जल अकाडेमी.git90.gmail.com इस mail id पे send कर दीचिए जो भी participants सबसे पहले maximum number of question का सही answer देंगे वही जुन मांत quiz contest की winners होंगे और घर बैटे cash prize भी जीट सकते हैं. तो दोस्तो आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे इसी तरह के और एक informative वीडियो को लोई के तब तर के लिए thank you so much.